Hello everyone, welcome to seven minute trick which is a part of Unacademy group. दोस्तों आज इस सात मिनट की वीडियो में हम देखने वाले हैं दादा साहेब फाल्के पुरस्कार 2021 से संबंधित सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो आप इस वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक देखिएगा और वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसको लाइक करिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए। चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिए ताकि वीडियो अपलोड होती आपके पास नोटिफिकेशन पहुंच जाए। और अगर आपने अभी तक Unacademy पर मेरी प्रोफाइल नहीं फॉलो की है तो अभी जाइए Unacademy पर सर्च करिएगा नाम Saurabh Malik और फॉलो कर लेना, क्योंकि वहाँ पे मेरी जितनी भी लाइव क्लासेस आती हैं उनके नोटिफिकेशन आपको मिल जाएंगे। अभी रात के ग्यारह बजे भी क्लास होगी और दिन में ढाई बजे क्लास होती है टू थर्टी पी एम पे, और ये सभी लाइव क्लासेस होती हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करा रहा हूँ और फ्री क्लासेस होती हैं। जब भी आप कोई Unacademy पर सब्सक्रिप्शन ज्वाइन करें या पहली बार स्पेशल क्लास अटेंड करें तो आपको एक कोड की ज़रूरत होती है, S T U D Y one zero, without any space ये कोड आपको अप्लाई करना है और ज्वाइन कर लेना है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास को। चलिए भाई, और प्लीज़ यार देखिए वीडियो को बार बार नाम बोलना पड़े, वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना आज, ठीक है। पहला क्वेश्चन है, दादा साहेब फाल्के पुरस्कार की शुरुआत कब हुई थी? तो ये क्वेश्चन कई बार एग्जाम में ऑलरेडी आ चुका है। तो दादा साहेब फाल्के पुरस्कार की शुरुआत हुई थी दोस्तों 1969 में, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट है, वर्ष 1969 में पहली बार इस पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया था? ये क्वेश्चन भी एग्जाम में ऑलरेडी आ चुका है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा देविका रानी को। देविका रानी को दोस्तों दादा साहेब फाल्के पुरस्कार से सम्मानित किया गया था पहली बार। नेक्स्ट आता है, भारत में फिल्म व सिनेमा जगत का सर्वोच्च सम्मान कौन सा है? तो फिल्म वह सिनेमा जगत का सर्वोच्च सम्मान है दादा साहेब फाल्के पुरस्कार, ये भी आपको याद रखना है। 2021 में दादा साहेब फाल्के पुरस्कार से किसे सॉरी किस अभिनेत्री को सम्मानित किया गया है? तो 2021 में दादा साहेब फाल्के पुरस्कार से सम्मानित किया गया दोस्तों दीपिका पादुकोण को छपाक मूवी के लिए। तो ये भी आपको याद रखना है दोस्तों, किस मूवी के लिए, छपाक मूवी के लिए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। भारत की पहली मूक फिल्म कौन सी थी? तो भारत की पहली मूक फिल्म थी दोस्तों राजा हरिश्चंद्र। एक तो क्वेश्चन आपसे ये पूछा जाता है कि पहली मूक फिल्म कौन सी थी, और एक क्वेश्चन ये पूछा जाता है, अभी मैं बताऊंगा आपको आगे, भारतीय सिनेमा के पितामह के रूप में किसे जाना जाता है? तो ये किसको जाना जाता है दोस्तों? दादा साहेब फाल्के जी को। तो ये आपको याद रखना है। दादा साहेब फाल्के पुरस्कार में क्या दिया जाता है? तो देखिए जिसको दादा साहेब फाल्के पुरस्कार मिलेगा उसको क्या क्या मिलेगा? एक स्वर्ण कमल यानी कि गोल्डन लोटस मिलेगा, बिल्कुल सही है। एक सोल मिलेगा तो एक सोल भी मिलता है, और 10 लाख रुपए की नगद धनराशि, ये भी बिल्कुल सही है। तो उपरोक्त सभी ये सारी चीज़ें मिलती हैं। 2020 में सिक्सटी सेवनवा जो दादा साहेब फाल्के पुरस्कार दोस्तों आ, किसे दिया गया था? तो जल्दी से आंसर बताइए, ये किसे दिया गया था? तो सिक्सटी सेवनवा जो दादा साहेब फाल्के पुरस्कार था ये किसे दिया गया था दोस्तों? इसका सही आंसर हो जाएगा ऋतिक रोशन को, यानी कि ऑप्शन हो जाएगा डी राइट आंसर। तो ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट आता है, भारत की पहली मुख्य फिल्म राजा हरिश्चंद्र को किसने बनाया था? तो अभी मैंने बताया था ना कि एक क्वेश्चन और पूछा जाता है, तो ये भी पूछा जाता है कि किसने बनाया था। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दादा साहेब फाल्के ने बनाया था, ठीक है ना। चलिए अगला क्वेश्चन है कि कौन सा मंत्रालय दादा साहेब फाल्के पुरस्कार को प्रदान करता है? तो दादा साहेब फाल्के पुरस्कार को प्रदान करने वाला मंत्रालय है सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय। अगला क्वेश्चन है 2021 में दादा साहेब फाल्के पुरस्कार से किस अभिनेता को सम्मानित किया गया है? किस अभिनेता को दोस्तों सम्मानित किया गया है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा अक्षय कुमार को सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट है, मरणोपरांत दादा साहेब फाल्के पुरस्कार से सम्मानित होने वाले पहले व्यक्ति कौन थे? तो पहले व्यक्ति थे दोस्तों कौन? पृथ्वी राज कपूर जी। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, बिल्कुल सही किया है आप, आप लोगों ने इसका आंसर। नेक्स्ट है, भारत की पहली बोलती फिल्म कौन सी थी? तो भारत की पहली बोलती फिल्म थी दोस्तों दोस्तों आलम आरा, ठीक है ना। ये आप सभी जानते ही होंगे, काफ़ी इजी इजी क्वेश्चन पूछ रहा हूँ मैं, ठीक है। अब मैं आपको बताता हूँ 2021 का जो सिक्सटी एट्थवा दादा साहेब फाल्के पुरस्कार है उससे संबंधित क्वेश्चंस। देखिए इसमें आपको दो क्वेश्चन तो ये याद रखने हैं कि बेस्ट एक्टर और बेस्ट एक्ट्रेस किसको मिला है। तो बेस्ट एक्ट्रेस को मिला है दीपिका पादुकोण, जैसे मैंने बताया दिया छपाक मूवी के लिए, और बेस्ट एक्टर दोस्तों मिला है अक्षय कुमार को लक्ष्मी के लिए, ठीक है। क्रिटिक्स बेस्ट एक्ट्रेस किसको मिला है? क्यारा आडवाणी को गली मूवी के लिए, और क्रिटिक्स बेस्ट एक्टर का अवार्ड मिला है सुशांत सिंह राजपूत दिल बेचारा मूवी के लिए। नेक्स्ट है बेस्ट फिल्म है तानाजी, ठीक है, और बेस्ट इंटरनेशनल फीचर फिल्म है Parasite. Master sorry most versatile actor का मिला है के के मेनन को, ठीक है। बेस्ट डायरेक्टर का अवार्ड मिला है अनुराग बासु लोडो को, और यहाँ पे नेक्स्ट है best actor in supporting role में मिला है विक्रांत मेसी छापाक के लिए मिला, मिला है इसको भी। Best actor in supporting role sorry actress in supporting role Radhika Madan को मिला है अंग्रेजी मीडियम मूवी के लिए। Best actor in comic role तो कुणाल केम आ, को मिला है लूट केस के लिए। बेस्ट एक्टर यानी कि वेब सीरीज में बॉबी देओल को मिला है आश्रम के लिए। बेस्ट वेब सीरीज है सेम 1992, तो ये भी आपको देखना है। Style diva of the year ये आपको आ, मिला है दिव्या खोसला कुमार को। तो ये हो गए आपके सारे के सारे important question. Best actress in television series में मिला है दोस्तों सुरभि चंदना को, और best actor in television series sorry हाँ एक्टर धीरज धूपर को मिला है। और नेक्स्ट है आपका performance mayor of the year Nora Fatehi को मिला है।
Outstanding contribution to film industry Dharmendra को और outstanding contribution to literature in Indian cinema ये चेतन भगत को मिला है। तो ये एक बार आप दोबारा से वीडियो को देख सकते हैं क्योंकि काफ़ी शॉर्ट वीडियो मैंने बनाई है, उसमें सारी चीज़ें कवर करा दी है। तो प्लीज़ एक बार वीडियो को लाइक करिए और अगर आपने मेरी प्रोफाइल को फॉलो नहीं किया Unacademy पर तो फॉलो तुरंत कर लीजिए दोस्तों, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, Saurabh Malik नाम सर्च करके। Thank you so much guys, take care everyone, अपना ख्याल रखिए। और अगर आपको Unacademy पर सब्सक्रिप्शन ज्वाइन करना है किसी भी एग्जाम के लिए तो S T U D Y one zero without any space ये यूज करिए और आप अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाएगा। Thank you so much, take care everyone, bye bye.